Hello friends, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि एसबीआई का सेविंग अकाउंट यूनो ऐप के थ्रू किस तरह से आप ओपन कर सकते हो, वो भी जीरो बैलेंस में। और साथ ही साथ इसमें आपको debit card, internet banking, mobile banking, ये सारा कुछ आपको इसमें फ्री दिया जाएगा और इसमें आपको एक चेकबुक भी आपको फ्री दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो वीडियो को पूरी एंड तक देखिएगा। ये क्योंकि एक ट्रिक है कि आप किस तरह से ओपन कर सकते हो इस अकाउंट को। तो इसमें मैं आपको न्यू ट्रिक बताऊंगा जिसके ज़रिए आप अपने एस बी आई यूनो में अपना सेविंग अकाउंट को ओपन कर सकते हो। तो वीडियो को पूरी लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर इस ट्रिक को आप मिस करोगे तो आपका जो है कि सेविंग अकाउंट ओपन नहीं होगा। तो आप ज़रूर वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा। और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पर लाता रहता हूं। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। सो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना। चलिए मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। सो गाइस यहाँ पे ओपन करते ही यहाँ पे आपको टाइप करना है एस बी आई का मोबाइल बैंकिंग जो है आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो ये एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। सर्च करते ही आपको ये एप्लीकेशन दिख जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस क्लिक करते ही आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है, तो चलिए मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। सो गाइस ओपन करते ही आपको यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग ले रहा है, तो चलिए मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ। सो गाइस यहाँ पे आपको परमिशन को अलाउ कर देनी है, तो चलिए मैं यहाँ से अलाउ कर देता हूँ। सो गाइस अलाउ करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाए। तो सिंपली यहाँ पे आपको दिख जाएगा न्यू टू एस बी आई, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। सो गाइस यहाँ पे क्लिक करते ही आपको दिख जाएगा यहाँ पे अप्लाई now और उसके नीचे आपको दिख जाएगा रेजम। तो अगर आप इसका फॉर्म ऑलरेडी भर चुका है और बीच में कहीं रिफ्रेश हो गया तो यहाँ पे रेजम पे क्लिक करके और अपना जो है कि ईमेल या मोबाइल नंबर इंटर करके आप अपने पेज को कंटिन्यू कर सकते हो। तो चलिए मैं अभी इसमें पहली बार अप्लाई कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ अप्लाई now पे। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपका जो अकाउंट है वो ज़ीरो बैलेंस अकाउंट रहेगा और आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए तभी इस अकाउंट को ओपन कर सकते हो। यहाँ पे आपको दिख रहा है पैन कार्ड जो है कि मैंडेटरी है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ।
सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना होगा। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी इंटर करना होगा। Then उसके नीचे यहाँ पे आपको रेफरल कोड दिख रहा है, तो रेफरल कोड जो है कि ऑप्शनल है और ईमेल आईडी भी ऑप्शनल है, तो आप चाहे तो मोबाइल नंबर भी दे सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ से अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल कर लेता हूँ यहाँ पे। सो गाइस तो मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस क्लिक करते ही आप जो भी मोबाइल नंबर इंटर किए हो और ईमेल आईडी, उस पर आपको ओ टी पी कोड भेजा जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे फिल करना होगा, मोबाइल ओ टी पी और यहाँ पे ईमेल ओ टी पी। अगर आपको ओ टी पी नहीं मिलती तो आप रिसेंड ओ टी पी पे क्लिक करके अपने ओ टी पी कोड को दोबारा से मंगा सकते हो। तो चलिए मेरे मोबाइल नंबर पे ओ टी पी कोड आ गया है और ईमेल आईडी पे, तो चलिए मैं फटाक से फिल कर देता हूँ। सो गाइस मैंने ओ टी पी कोड यहाँ पे एंटर कर दिया है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको टिक आउट कर देनी है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे टिक आउट करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं इसे फटाफट कंप्लीट कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने अपना पैन कार्ड का नंबर यहाँ पे इंटर कर दिया। Then उसके बाद आपको यहाँ पे टिक आउट करनी है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे कुछ रीडिंग करने के लिए आ जाएगा, तो आप इसे रीडिंग कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे फर्स्ट में अपना प्रूफ आइडेंटिटी सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो गाइस यहाँ से आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हो, वोटर आईडी कार्ड, पासपोर्ट या विथ पेपर या फिर जॉब नरेगा कार्ड या फिर आधार कार्ड। तो चलिए मैं यहाँ से आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स का नंबर एंटर कर देना है, यानी कि आधार कार्ड का नंबर। तो चलिए मैं अपने आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। सो गाइस मैंने अपने आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे एंटर कर दिया। सो गाइस यहाँ पे आपको दिख जाएगा expiry date, issue date, issue A T, issue by. तो इसे फिल करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑप्शनल है, आप इसे खाली छोड़ सकते हो। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपको कुछ यहाँ पे दिख जाएगा सेम एज प्रूफ आइडेंटिटी। तो इस बॉक्स में आपको टिक आउट रहने देना है, फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। Then आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना टाइटल सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे मिस्टर सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम इंटर करना होगा।
तो चलिए मैं यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम इंटर कर देता हूँ। सो गाइस मैंने यहाँ पे फर्स्ट नेम इंटर कर दिया है। सो गाइस आपको नाम किस तरह से इंटर करना है, आपको साइड में मिस्टर लगा देना है, तभी ये पेज आपको आगे ले जाएगा। अगर आप इसमें मिस्टर नहीं लगाओगे तो आगे नहीं ले जाएगा। अगर आप महिला का अकाउंट ओपन करती हो तो यहाँ पे आप महिला का जो भी यहाँ पे आता है टाइटल, तो उसी टाइटल को आपको यहाँ पे फिल करना होगा, तभी जो है कि आपका पेज जो है कि आगे जाएगा। अगर आप इसमें टाइटल नहीं लगाओगे तो आपका पेज जो है कि आगे नहीं जाएगा, आपको ब्रांच विजिट करना पड़ेगा, ऐसा कुछ एरर आ जाएगा आपके पास। Then उसके बाद यहाँ पे आपको लास्ट नेम इंटर करनी है। चलिए मैं यहाँ पे लास्ट नेम में इंटर कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने लास्ट नेम इंटर कर लिया है। Then यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है जेंडर, मेल हो या फीमेल हो, तो मैं यहाँ से मेल ही रहने देता हूँ। Then उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है, तो चलिए मैं इंटर कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर कर लिया है। तो आपको पता ही होगा किस तरह से आपको यहाँ पे नाम इंटर करना है, ये आपको इम्पोर्टेंट बात है, आपको इसे ध्यान में रखना है। आप जो भी यहाँ पे टाइटल सेलेक्ट करोगे उसी टाइटल को आपको यहाँ पे फिल करना होगा। अगर आप महिला का टाइटल सेलेक्ट करते हो तो महिला का टाइटल आपको इंटर करना होगा। मैंने तो पहले ही बता दिया था कि वीडियो काफ़ी लंबी होगी, इसलिए मैंने आपको बताया, क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसा बताऊंगा इसमें कि आपका जो है कि अकाउंट ओपन हो ही जाएगा। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका सिटी या प्लेस कहाँ हुआ है आपका बर्थ, वो आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना सिटी का नाम इंटर कर देता हूँ। सो गाइस मैं अपना सिटी का नाम यहाँ पे इंटर कर दिया हूँ, धन्यवाद। सो गाइस उसके बाद आपको यहाँ पे कंट्री ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से इंडिया कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लिया है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पर भी आपको इंडिया ही सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे इंडिया टैप कर देता हूँ। सो गाइस मैंने यहाँ पे भी इंडिया सेलेक्ट कर लिया। Then nationality में भी आपको इंडिया ही रहने देना है। सो गाइस यहाँ पे भी मैंने इंडिया सेलेक्ट कर लिया। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पेज जो है कि ओपन होके आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपका जो है कि set your internet banking user name and password, तो यहाँ पे आपको सेट करना है और किस तरह से सेट करना है
पूरी डिटेल में आपको समझाऊंगा और दिखाऊंगा पूरी स्टेप बाय स्टेप। मैंने पहले ही बताया था कि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएंगी, लेकिन आपको पूरी डिटेल में इसमें समझाऊंगा आपको। तो यूज़र नेम आपको किस तरह से बनाना है और पासवर्ड, तो चलिए मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। सो गाइस तो यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ, ए बी सी।
Then यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ, क्योंकि मैं इसे भूलना नहीं चाहता हूँ, आपको भी भूलना नहीं है, इसे याद रखना है। आप अपने हिसाब से सेट कीजिएगा। सो गाइस मैंने यहाँ पे जो कि अपना यूज़र नेम सेलेक्ट कर लिया है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको चेक अवेलेबिलिटी पे आपको क्लिक कर देना है। सो गाइस जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अवेलेबल है, तो आप जो कि इसे यूज़र नेम रख सकते हो। Then उसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाना है। और पासवर्ड आपको किस तरह से बनाना है चलिए मैं बना के दिखा देता हूँ। सो गाइस एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ ए बी सी, then उसके बाद यहाँ पे आपको ए एच स्टार, then उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। सो गाइस मैंने अपना पासवर्ड बना लिया है, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से। सो गाइस आप देख सकते हो मैंने किस तरह से पासवर्ड बनाया है। आपको भी बिल्कुल ऐसे ही बनाना है, आप कुछ अलग तरीके से बनाना है आपको इसे, और इसको आपको कहीं नोट कर लेना है बना के। Then उसके बाद पासवर्ड बनाने के बाद आपको यहाँ पे कंफर्म करने के लिए एक बार आपको यहाँ पे इंटर करना है अपना पासवर्ड। तो चलिए मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर देता हूँ, A B C. So guys मैंने यहाँ पे अपना पासवर्ड बना लिया है। Then उसके बाद आपको सेव कर लेना है, इसे सेव कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो dear user I D, select your user I D, यानी कि आपका जो यूज़र आईडी है एक्टिवेट हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हो एक्टिवेट करके यहाँ पे आपको बता देगा। Then उसके बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस ओके पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको फ्लैट या बिल्डिंग या सोसाइटी या फिर हाउस नंबर इंटर कर देना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना रोड या एरिया या लोकेटली यहाँ पे इंटर करना। चलिए मैं इंटर करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने हिसाब से इंटर कर लेता हूँ अपने एरिया। सो गाइस मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे अपना बिल्डिंग का नंबर इंटर कर दिया है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना रोड रोड या फिर एरिया आपको इंटर करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से अपना एरिया धनबाद इंटर कर देता हूँ। सॉरी मैं अपना एरिया यहाँ से सो गाइस मैंने अपना एरिया यहाँ पे इंटर कर दिया है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना सिटी या टाउन या फिर तालुका या फिर डिस्ट्रिक्ट, तो चलिए मैं यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट इंटर कर देता हूँ। तो मेरा डिस्ट्रिक्ट है धनबाद। सो गाइस मैंने यहाँ पे धनबाद इंटर कर दिया है। Then उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एरिया पिन कोड इंटर करना होगा। चलिए मैं अपना एरिया पिन कोड इंटर कर देता हूँ। So guys area pin code enter करते ही आपका जो स्टेट है यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएंगे। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो सिंपली यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो खींचना होगा जिसका भी आप अकाउंट ओपन कर रहे हो। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है टेक ए सेल्फी, तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका जो कैमरा है ओपन हो जाएंगे। बट आपके पास अगर गैलरी में फ़ोटो है तो यहाँ से अपलोड कर सकते हो। चलिए मेरे पास गैलरी में फ़ोटो है तो यहाँ से अपलोड कर देता हूँ। Then यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे परमिशन मांगेगा, इसको अलाउ कर देनी है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको गैलरी का ऑप्शन आ जाएगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। सो गाइस आपके गैलरी में जितने भी फ़ोटो होंगे आ जाएंगे। तो चलिए मैं सेट कर लेता हूँ अपने हिसाब से। सो गाइस मैंने अपना फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। Then उसके बाद आपको यहाँ से क्रॉप कर लेना है। तो चलिए मैं अपने हिसाब से यहाँ पे क्रॉप कर लेता हूँ। Then crop करने के बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा फोटो जो है कि सेट हो गया। Then उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देनी है साइन पे। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस जैसे ही साइन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे आपका इनकम पूछा जाएगा, तो आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेता हूँ आपका जो भी इनकम हो। Then income select करने के बाद यहाँ से आपको अपना एजुकेशनल सेलेक्ट करना होगा, आपका क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपका जो भी हो इनमें से तो सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलिए मैं अपने हिसाब से यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ एस एस सी वाला। Then उसके बाद आपसे यहाँ से पूछा जाएगा कि आपका रिलीजन क्या है। तो रिलीजन में आपको दिख जाएगा हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख या फिर अदर। अगर इनमें से कुछ भी नहीं हो तो आप अदर पे क्लिक कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे हिंदू सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मैं हिंदू हूँ। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपना मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना होगा। तो आप मैरिड हो तो मैरिड सेलेक्ट कर सकते हो या फिर अनमेरिड हो तो अनमेरिड भी सेलेक्ट कर सकते हो। अगर इनमें से कुछ भी नहीं हो तो आप अदर पे क्लिक कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे अनमेरिड सेलेक्ट कर लेता हूँ।
Then उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे जो कि ये कस्टमर मेडन नेम आप इसे छोड़ सकते हो क्योंकि ये ऑप्शनल है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फादर का नाम इंटर करना होगा। तो यहाँ से सबसे पहले आपको टाइटल सेलेक्ट करना है। तो टाइटल में मैं मिस्टर सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नाम इंटर करना होगा अपने फादर का। तो चलिए मैं इंटर कर देता हूँ यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना लास्ट नेम इंटर करना है। अगर मिडिल नेम है तो आप दे भी सकते हो, नहीं तो इसे खाली भी छोड़ सकते हो। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मदर का नाम इंटर करना होगा। तो यहाँ से पहले टाइटल आपको सेलेक्ट करना होगा, तो अपने हिसाब से आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको first name, middle name, last name enter करना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको स्पाउस नेम देना है, नहीं तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हो, इससे कोई भी दिक्कत नहीं है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं इसे फटाफट कंप्लीट कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस क्लिक करते ही यहाँ पे आपको अपना ऑक्यूपेशनल सेलेक्ट करना होगा। तो ऑक्यूपेशनल में आप अगर सर्विस करते हो तो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, अगर आप बिजनेस करते हो तो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, अगर आप इनमें से कुछ भी नहीं हो तो आप अदर पे क्लिक कर सकते हो। चलिए मैं अदर पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड हो या फिर हाउस वाइफ हो या फिर स्टूडेंट हो या फिर रिटायर्ड हो, तो इनमें से आप जो भी हो सिलेक्ट कर सकते हो। चलिए मैं यहाँ से स्टूडेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना नॉमिनी ऐड करना होगा। तो नॉमिनी आपको क्यों ऐड करना, किसी भी कारण जब आपके डेथ हो जाते हैं तो आपके जो बैंक अकाउंट का पैसे का हकदार आपका नॉमिनी होता है, तो इसीलिए आपको नॉमिनी देना बहुत ही ज़रूरी है यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले नॉमिनी का नाम इंटर कर देना है। Then उसके बाद रिलेशन में क्या लगते हैं यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। चलिए मैं यहाँ पे अपना नॉमिनी को फादर ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने अपने फादर का नाम यहाँ पे इंटर कर दिया है। Then उसके बाद रिलेशन में आपको सेलेक्ट करना होगा कि ये आपके लगते हैं क्या, यानी कि आपका रिश्ते में क्या कनेक्शन है, यहाँ पे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, मतलब कि आपको फिल करना होगा। तो मैं यहाँ पे फादर कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने यहाँ पे फादर सेलेक्ट कर लिया है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपने फादर का डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। चलिए मैं इंटर कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने डेट ऑफ बर्थ इंटर कर दिया है। Then उसके नीचे आपको दिख जाता है granddad's name if you minor. Then अगर माइनर है तो आप यहाँ पे एज भी दे सकते हो, नहीं तो इसे खाली भी छोड़ सकते हो, ये क्योंकि ऑप्शनल है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ।
सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही अगर आपका और नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो इस बॉक्स में आपको टिक आउट कर देनी है। ये जो फॉर्म आपको दिख रहा है address line one, address line two और ये पिन कोड, स्टेट, ये सारा वगैरह ऑटोमेटिक फिल हो जाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे मेरा और नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो इस बॉक्स में मैं टिक आउट कर देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटोमेटिक जो मेरा फॉर्म फिल हो गया। Then उसके बाद सिंपली यहाँ से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दिख जाता है इंटरनेट बैंकिंग राइट्स, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना। सो गाइस आप यहाँ पे सिर्फ इंटरनेट बैंकिंग चाहते हो या फिर अपने बैंकिंग में बैलेंस ही चेक करना चाहते हो या फिर उसमें आप लिमिट देखना चाहते हो या घटाना चाहते हो, बढ़ाना चाहते हो, अगर आपको इनमें से सारा कुछ चाहिए तो आपको यहाँ पे दिख जाता है नीचे में फुल ट्रांजैक्शन। तो फुल ट्रांजैक्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। इससे ये होगा कि आप अपने मोबाइल बैंकिंग में, नेट बैंकिंग में आप जब भी ओपन करोगे तो वहाँ से आप सारा कुछ कर पाओगे। नेट बैंकिंग के थ्रू डेबिट कार्ड अप्लाई कर पाओगे, बैलेंस चेक कर पाओगे, मनी ट्रांसफ़र कर पाओगे, अपने डेबिट कार्ड का लिमिट घटा या बढ़ा भी सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ से फुल ट्रांजैक्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पे आपको जा, दिख जाता है रिसीव एस एम एस alerts. तो यहाँ पे क्या अगर आप आपके लेन देन का जानकारी आप अपने एस एम एस में चाहते हो तो यहाँ पे आपको येस कर देना। चलिए मैं चाहता हूँ तो येस कर देता हूँ, अगर आप नहीं चाहते हो तो नो पे क्लिक कर सकते हो। Then उसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाता है चेकबुक। चेकबुक जो कि आपको फ्री दिया जाता है, तो अगर आप चेकबुक चाहते हो तो यहाँ पे येस पे क्लिक कर सकते हो, अगर नहीं चाहते हो तो नो पे क्लिक कर सकते हो। चलिए मैं यहाँ पे चेकबुक लेना चाहता हूँ तो मैं येस पे क्लिक कर देता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दिख जाता है पर्सनलाइज्ड किट, तो यानी कि आपका जो welcome kit है उसमें आपका जो डेबिट कार्ड है वो भेजे जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना कार्ड टाइप करना है कि आप कौन सा कार्ड यहाँ पे लेना चाहते हो। तो यहाँ से मैं डोमेस्टिक सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कार्ड चूज़ करना है। तो यहाँ पे मैं सिल्वर क्लासिक सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप चाहे तो अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। Then उसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाता है कार्ड पे आपको क्या नाम चाहिए, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है क्या आपका यही नाम रहेगा। तो चलिए मैं इसमें थोड़ा कुछ चेंजेस कर देता हूँ। सो गाइस मैंने अपना नाम जो है कि कुछ यहाँ पे चेंजेस कर दिया, यही नाम आपके डेबिट कार्ड पे आएगा। तो यहाँ पे आप जो भी नाम चाहते हो यहाँ पे अपने हिसाब से इंटर कर सकते हो। एक बार चेक कर लो कोई गलती तो नहीं हो। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। तो चलिए मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको रीड टर्म एंड कंडीशन पे आपको क्लिक कर देना। सो गाइस जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो सिंपली यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करते ही जाना है, पूरा लास्ट तक आपको करते जाना है।
आप चाहे तो इसे रीडिंग भी कर सकते हो। Then आपको करते ही जाना है, स्क्रॉल डाउन पूरा लास्ट तक आपको करते ही जाना है। तो चलिए मैं करते ही जा रहा हूँ यहाँ पे। सो गाइस उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे इस बॉक्स में आपको टिक आउट कर देनी है। Then उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ।
Then उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएंगे। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा लास्ट स्टेप है, जो कि लास्ट स्टेप आपको ब्रांच में जाके आपको कंप्लीट करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको एक रेफरेंस कोड दिख जाता है, तो इस कोड को आप कहीं नोट कर लीजिए या फिर आप इसे कहीं कॉपी कर लीजिए। उसके बाद आपको इसको ब्रांच में लेके जाना है और आपका जो रेफरेंस कोड है पंद्रह दिन के लिए वैलिड है, यानी कि पंद्रह दिन के अंदर आपको ब्रांच जाना है। ब्रांच जाने के बाद वहाँ पे आपका फुल के वाई सी करवाना। सो गाइस मैंने भी ऐसा ही किया था। मैंने जब एस बी आई का अकाउंट ओपन किया था तो मैंने भी ऐसा ही किया था। क्या क्या मेरे साथ हुआ वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो वहाँ पे आपको दो पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लेके जाना है और जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स सेलेक्ट किए हो जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड, तो वो आपको ओरिजिनल में लेके जाना है, ना कि आपको जेरॉक्स ले जाना है, आपको ओरिजिनल में ही ले जाना है। Then वहाँ पे आपका फिंगर जो थंब है वो वेरीफाई होगा। उसके बाद वहाँ पे फिंगर थंब वेरीफाई करने के बाद वहाँ से आपको दो बार फिंगर वेरीफाई करेगा। उसके बाद ये रेफरल कोड आपसे मांगेगा। ये रेफरल कोड मांगने के बाद आपको वहाँ पे दो पासपोर्ट साइज का फ़ोटो भी मांगेगा। उस फ़ोटो को आपको ज़रूर ही ले जाना है ब्रांच में। Then वो फ़ोटो को आपके पासबुक में चिपका देंगे और आपका जो वहाँ पे बैलेंस है आपको बैंक वाले अपने फ़ायदे के लिए बोलते हैं कि इसमें जमा करो, कुछ पैसे आपको जमा करना पड़ेगा। तो वहाँ पे मात्र आपको सौ रुपया जमा कर देना है। बोलना सर मेरे पास पैसे नहीं है, इतना ही पैसा लाया है, ये तो एक ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है, ये फ्री में ओपन हो जाता है। तो वो ऐसा ऐसा बढ़ा चढ़ा के बोलेंगे, आपको बस सौ रुपये जमा कर देना है और आपका जो अकाउंट है हो जाएंगे और पासबुक भी आपको तुरंत दे देंगे और आपका जो डेबिट कार्ड है वो सात दिन के अंदर आपके घर पे डिलीवर करवा देंगे। सो गाइस उसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा लोकेट नियरेस्ट ब्रांच, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। सो गाइस जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा बाय जी पी एस और यहाँ पे बाय लोकेट। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना। सो गाइस यहाँ पे लोकेटली पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना। चलिए मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। सो गाइस नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको अपना ब्रांच लोकेटली टाइप करना होगा। तो चलिए मैं अपना ब्रांच, जो भी आपका नज़दीक ब्रांच है वो यहाँ पे आप टाइप कर दें। तो चलिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ।
सो गाइस, जैसे ही आप यहाँ पे ब्रांच का नाम सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपके एरिया में जो भी सबसे नज़दीक ब्रांच है वो आपको फर्स्ट में ही मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा ब्रांच जो है कि फर्स्ट में दिख रहा है, तो इस ब्रांच में आपको जाना होगा और यहाँ पे आपको उसका लोकेशन भी मिल जाएंगे। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो डायरेक्ट ये गूगल मैप्स पे आपको लेके चला जाएगा। तो इस ब्रांच में आपको जाना है और फुल के वाई सी करवाना है। तो यही था इसका प्रोसेस।
तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप S B I YONO saving account open करना सीख गए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। सो गाइस, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।